हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप प्रोफेशनल लोगो केवल कुछ ही स्टेप में कैसे बना सकते हैं। अगर आपका एक गेमिंग चैनल है और आप एक प्रोफेशनल लोगो बनाना चाहते हैं तो आपको कैसे क्रिएट करना होगा, चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट और शेयर भी करिएगा। सबसे पहले आपको जाना होगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना होगा e sports logo maker. E sports logo maker search करके आपको इसको इंस्टॉल कर लेना होगा। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। अब आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसको टेन मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया है। आपको यहाँ पर क्रिएट ई स्पोर्ट लोगो पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो मैं आपको इससे दो तरीके से बताऊंगा कि दो तरीके से आप कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो भी अच्छा लगे आपको सिंपली सिलेक्ट कर लेना होगा। तो हम कोई भी एक जो लोगो है उसको सिलेक्ट कर लेते हैं जो हमें अच्छा लगता है। तो हम यहाँ पर नीचे जाते हैं और सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इसको सिलेक्ट करने के बाद इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं और बड़ा करने के बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको टेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली अपने गेमिंग चैनल का नाम लिख देना है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं किसी भी एक चैनल का नाम और यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक करके और इसको नीचे लाना है। यहाँ पर आपको कलर्स का नीचे ऑप्शन मिला है, इसको क्लिक करके आपको यहाँ पर कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर वाइट रहने देते हैं। यहाँ पर आपको फॉन्ट का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप कोई भी फॉन्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम किसी भी एक फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से आप बहुत सारे फॉन्ट हैं तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अब आपको यहाँ पर ग्राफिक ऑप्शन मिलेगा। तो ग्राफिक का ऑप्शन मैं अभी आपको बताता हूँ कि कैसे यूज करना है। इससे पहले आप यहाँ पर क्लिक करके और सेव के बटन पर इस लोगो को अगर चाहते हैं सेव करना तो सेव के बटन पर क्लिक करके जेपीजी और पीएनजी दोनों फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। उसके बाद आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद फिर से ओपन करते हैं और एक तरीका और मैं आपको बताता हूं कि आप इससे लोगो कैसे बना सकते हैं। तो आपको क्रिएट के बटन पर क्लिक करके और इसको कट कर देना है जो भी यहाँ पर है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर ग्राफिक का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। ग्राफिक के ऑप्शन पर क्लिक करके जो भी आपको अच्छा लगता है वो सिंपली आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो हम एक कोई भी सिलेक्ट कर लेते हैं और यह सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव के बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जेपीजी या पीएनजी, पीएनजी फॉर्मेट में आपको सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आपसे आपके जो मोबाइल है उसमें पिक्सार्ट ऐप होगा। पिक्सार्ट ऐप को आपको ओपन करना होगा। तो हम पिक्सार्ट को ओपन करते हैं, देखते हैं कि हमारा ऐप कहाँ है पिक्सार्ट। तो देख लेते हैं, पिक्सार्ट हमारा यहाँ पर है। तो आपको सिंपली क्या करना होगा कि प्लस के बटन पर क्लिक करके और वो जो आपने सेव किया है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद इस तरह कुछ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से इफेक्ट, इफेक्ट पर जाकर आप कलर रिप्लेस पर क्लिक करके और किसी का भी कलर रिप्लेस कर सकते हैं, जो भी आप कलर रिप्लेस करना चाहते हैं। आप यहाँ से इसका कलर सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप सिंपली सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ से आप इफेक्ट दे सकते हैं। इसके अलावा आपको टेक्स्ट के बटन पर क्लिक करके आपके जो Gaming Channel का नाम है उसको सिंपली टाइप कर देना है और यहाँ पर लेकर आना है। तो हम इसको नीचे लेकर आते हैं और इसका फ़ॉन्ट हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको पिक्सार्ट तो यूज करना आते ही होगा, तो आप अपने मन मुताबिक यहाँ से लोगो बना सकते हैं। हम चलते हैं, कोई भी एक फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लेते हैं और हम यहाँ से एक फ़ॉन्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम इसको थोड़ा छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद इसको थोड़ा सा हम अच्छे से कर देंगे और अच्छे से करने के बाद आपको सिंपली क्या करना होगा कि टिक के निशान पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर टिक के निशान पर क्लिक करके और इसको यहाँ पर डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके सेव कर लेना होगा। यह आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो ऐसे भी आप लोगो बना सकते हैं। मैं आपको दो तरीका बता चुका हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पबजी का कैरेक्टर है उसके जैसा लोगो कैसे बनाएँ, तो आप भी वो भी बना सकते हैं। आप कमेंट करिएगा, मैं आपको बता दूंगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।